दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Upssc PET exam के लिए दोस्तों संभावित प्रश्न पेपर, जो कि बिल्कुल Exam जैसा रहेगा, जिसमें Current Affairs, GK, science के 40 क्वेश्चंस को मैं कवर कराने वाला हूं। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अदर स्टूडेंट भी देख सकते हैं अगर आप किसी दूसरे Exam की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं। पूरी वीडियो को देखिएगा दोस्तों, और 40 में से आप लोग कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए, अगर आपको सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन चाहिए तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा, आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। Playlist चेक कर लेना, अगर आप लोगों ने अभी तक Playlist नहीं देखी है तो बिल्कुल Topic Wise आपको सब कुछ कवर करा रखा है। मास्टर PDF लेने के लिए दोस्तों वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग विजिट कर सकते हैं, यहाँ से आपको सभी Exams की मास्टर PDF मिल जाएगी। दोस्तों हर एक क्वेश्चन जो होगा ना इस वीडियो में वो बहुत ही मतलब अच्छे लेवल का होगा, तो बड़े ध्यान से वीडियो को देखेगा। पहला क्वेश्चन आपका है कि हाल ही में राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस कब मनाया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, 7 अगस्त को मनाया गया है। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा, याद रखिएगा, इस प्रकार से क्वेश्चंस बन सकता है। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत छोड़ो आंदोलन दिवस कब मनाया गया? तो भारत छोड़ो आंदोलन दिवस दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 8 अगस्त को, ये भी आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में गुस्तावो पेट्रो किस देश के पहले वामपंथी राष्ट्रपति बने हैं? जल्दी से आंसर बताइएगा अगर आपको पहले से पता है आंसर। और इस क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 3 का ऑप्शन बी हो जाएगा, कोलंबिया के। ठीक है, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को कितने महीने का विस्तार दिया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 4 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, 12 महीनों के लिए। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में इसरो ने देश का सबसे छोटा रॉकेट कहां लॉन्च किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना दोस्तों। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है भाई। और स्कोर बताएगा कमेंट बॉक्स में एंड में जाकर के कितना स्कोर आपका रहा है। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मिस इंडिया यूएसए का खिताब जीता है? तो <coughs> सॉरी, छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, आर्य वाल, आ, वालवेकर, यानी कि दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 6 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हाल ही में आजाद हिंद फौज के मेजर का निधन हुआ है, उनका नाम क्या था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा सातवें क्वेश्चन का, बिल्कुल सही है, राइट आंसर हो जाएगा ईश्वर लाल, इनका नाम था। तो ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 7 का।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में कहाँ पहली बार आ, मचल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन किया गया? तो दोस्तों पहली बार हुआ है तो क्वेश्चन वैसे भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, कश्मीर में दोस्तों, याद रखिएगा भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने आज़ादी के पिचहत्तर पिचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की है? और क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लग रहा है, हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर कर देना अपने हर एक ग्रुप में, जो भी Upssc पीटी के लिए एग्जाम देने वाले दोस्तों, हर एक बच्चे को हमारी ये सारी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। नौवां क्वेश्चन है दोस्तों, ऑप्शन सी हो जाएगा गूगल ने, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की जीवनी madam president a biography of Draupadi Murmu किसने लिखी है? तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों संदीप साहू ने, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये आ, दोस्तों उपाधि मिली है सुरेश रैना को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास शुरू किया है? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये क्या है दोस्तों चीन ने, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषीय गांव विकसित करने का निर्णय लिया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी उत्तराखंड ने, कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन सी दोस्तों राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, खबरों में रही राखी गढ़ी किस राज्य में स्थित एक प्राचीन स्थल है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है हरियाणा में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सामूहिक विनाश के हथियार और उनके वितरण प्रणाली संशोधन विधेयक 2022 से कौन सा मंत्रालय जुड़ा हुआ है? पंद्रहवा क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विदे, विदेश मंत्रालय, ठीक है, राइट आंसर इज बी. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के लिए first in India seating system किस कंपनी को शुरू करना है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा। सोलहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा टाटा समूह, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में गरिमा हजारिका का निधन हुआ है, वे कौन थी? दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में दोस्तों गरिमा हजारिका का निधन हुआ है, सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, शास्त्रीय नृत्यांगना, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में स्वदेशी रक्षा उपकरण विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने डीआरडीओ के साथ साझेदारी की है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर रहेगा वो आईआईटी रुड़की ने की है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मुरली श्रीकांत ने 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में पुरुषों की लंबी कूद स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? देखिए वो आपसे बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा क्वेश्चन जो आपको सबको पता होता है, आपसे पूछा जाएगा कुछ अलग सा हटके जिसका आपको नाम ना पता हो या फिर थोड़ा बहुत मतलब नोन ना हो ज़्यादा, ठीक है। तो 19 का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रजत पदक इन्होंने जीता है तो राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, <coughs> हाल ही में किस दिन पृथ्वी ने अपने सबसे छोटे दिन का नया रिकॉर्ड बनाया? दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। तो किस दिन का बनाया दोस्तों अपने सबसे छोटे दिन का नया रिकॉर्ड? तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों आपका बी हो जाएगा, उन्नीस जुलाई, ओ सॉरी उनतीस जुलाई को। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा उनतीस जुलाई। ये तो थे दोस्तों हमारे 20 Current Affairs. अब चलते हैं GK के पोर्शन पे। इक्कीसवां क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि किस युद्ध की जीत के बाद बाबर लगभग पूरे उत्तर भारत का स्वामी बन गया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दैट इज ऑप्शन घाघरा का युद्ध, ठीक है, right answer is option A. तो बैटल ऑफ घाघरा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, विजयनगर के शासकों ने किस भाषा को बढ़ावा दिया? तो विजयनगर के शासकों ने दोस्तों किस भाषा को बढ़ावा दिया? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तमिल, तेलुगु और संस्कृत। तमिल, तेलुगु, संस्कृत, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 22 का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, संथालों की बस्ती को किस नाम से जाना जाता था? संथालों की बस्ती को दोस्तों किस नाम से जाना जाता था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल दामिन एक कोहे, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको भाई याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्तिगत मंत्री को खालिस्तान द्वारा हटाया जा सकता है। तो एक व्यक्तिगत मंत्री को दोस्तों कैसे हटाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल राइट आंसर इज राष्ट्रपति द्वारा दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट द्वारा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, विनियोग, विनियोग विधेयक किस अनुच्छेद से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। तो 25वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल 114 से आर्टिकल 114 इज द राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, गामा किरणों को किसने गढ़ा है? तो गामा किरणों को दोस्तों किसने गढ़ा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल right answer is Ernest Rutherford दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि option C is the right answer. तो ये आपको भाई याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, H S R P plate किससे बनी होती है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बतेगा, ये बनी होती है दोस्तों किससे? बिल्कुल अल्युमिनियम से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, ease of doing business report को जारी करता है। तो ईज ऑफ डूइंग रिपोर्ट को जारी करता है दोस्तों कौन? बिल्कुल वर्ल्ड बैंक दोस्तों जारी करता है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपका याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए किसान दिवस मनाया जाता है मेरे प्यारे दोस्तों कब? 23 दिसंबर को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, जमींदारी उन्मूलन अधिनियम का आविष्कार और निष्पादन किसने किया था? तो तीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। राइट आंसर चौधरी चरण सिंह जी ने, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से किस नेता ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी? देखिए आपसे मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर इस वीडियो पे कल तक टेन के व्यूज़ आ जाते हैं, कल ही मैं आपके लिए एक हज़ार क्वेश्चन की एक वीडियो बनाऊंगा दोस्तों वन लाइनर में, जिसमें आपको आ, सारे क्वेश्चंस मिलेंगे Current Affairs के भी और आपको उसमें मिलेंगे GK साइंस के भी। तो कल ही आपको वीडियो मिल जाएगी अगर कल ये दस हज़ार तक पहुंच जाती है। देखिए जब तक व्यूज़ नहीं आते यार, बड़ी वीडियो बनाने के लिए भी तो एक मोटिवेशन चाहिए ना। आप लोग समझिएगा बच्चों, जितना मोटिवेशन आपको रिक्वायरमेंट होती है ना, यूट्यूब के हर एक टीचर को मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट होती है। और इसलिए ये नहीं कि हमें मतलब वीडियो बनानी नहीं आती है, इसलिए कि जब तक यार व्यूज़ नहीं आते ना, किसी में एनर्जी नहीं आती है। एनर्जी का यही एक फंडा होता है, अगर आप किसी को भी देखेंगे ना यूट्यूब पे, ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, श्यामाजी कृष्ण वर्मा दोस्तों, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग द लास्ट जजमेंट निम्नलिखित में से किस चित्रकार चित्रकार द्वारा बनाई गई थी? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल ये बनाई गई थी दोस्तों माइकल एंजेलो द्वारा, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, आदिवासी सलाहकार समिति की स्थापना का प्रावधान किसके अधीन है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पांचवी अनुसूची के, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल अंडमान और निकोबार में, ये आपको याद रखना है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पंचायत समिति की सहायता में कौन सभी ग्राम पंचायतों में राशि के वितरण की व्यवस्था करता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? जिला परिषद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भूकंप के परिणाम को किस पर मापा जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रिएक्टर स्केल पर मापा जाता है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, लोकपाल समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए लोकपाल समिति के दोस्तों अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका बिल्कुल नरेंद्र नरेंद्र मोदी दोस्तों, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा, लोकपाल समिति के अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किस तारीख सॉरी भारत का पहला अनाज एटीएम निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया था? तो कहाँ पर किया गया था दोस्तों पहला अनाज एटीएम? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर गुरुग्राम हो जाएगा, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र किस भारतीय शहर में बनाया जाएगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पटना में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, चीन के जियांग क्षेत्र से उत्पादों की आयात पर प्रतिबंध लगाने के लिए किस देश की संसद ने कानून पारित किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका ने, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप लोग ना पूरी कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं मास्टर PDF Download करके, ठीक है। साइंस की मास्टर PDF है, Current Affairs की मास्टर PDF है और दोस्तों यहाँ पर GK की मास्टर PDF है। अगर आप ये तीनों मास्टर PDF Download करके आप तैयारी करते हैं, अगले 15-20 दिन में ही आप पूरा Upsssc PT का पूरा कोर्स कवर कर सकते हैं और बहुत अच्छे तरीके से कवर कर सकते हैं। तीनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर या फिर वेबसाइट पे जाके ले सकते हैं। सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन लेने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा। और मैं जब तक एग्जाम होगा दोस्तों तब तक आप लोगों के लिए इसी प्रकार से वीडियोस बनाता रहूँगा। वैसे भी रेगुलर रहती है वीडियोस, बट अभी थोड़ा सा डेडिकेशन आप लोगों के लिए जरूर बना रहेगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, अपना ख्याल रखिएगा और प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। Thank you so much.